दोस्तों, मैं अल्पना सरोज स्वागत करती हूँ आप सभी का swadisht bhojan चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपको गांव के तरीके से hare moong ki daal बनाना बताऊंगी। दोस्तों, मई जून में जो मूंग फटती है खेतों में, तो मम्मी लोग तोड़ के लाती हैं और उसका दाल कैसे बनाती हैं दर के, फिर गांव के तरीके से उसे बनाती भी हैं। तो आज मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगी। तो चलिए इसे हम सबसे पहले पहला प्रोसेस देख लेते हैं। तो यहाँ देखिए दोस्तों, ये मेरे खेतों की मूंग है जो कि तोड़ के लाया गया है। तो मम्मी बोली कि क्या कहते हैं, इसको दर के दाल बना दो, फिर इसे बना के खाएंगे दाल। तो हरी मूंग को कैसे पहले दरा जाता है, सारा प्रोसेस आज मैं आपको बताऊंगी कि गांव में कैसे इसका पूरा प्रोसेस होता है, कि इसे दाल किस तरीके से बनाया जाता है। तो सबसे पहले आपको मूंग को फ्राई करना है इस तरीके से। ऐसा करने से दोस्तों दाल लंबे समय तक चलती है। जब हम भून के इसे दर के रखते हैं तो, और नहीं भूनेंगे तो क्या होता है, इसमें कीड़े लग जाते हैं, बहुत जल्दी से ख़राब होने लगती है। और ऐसा करने से दोस्तों ये आपका दाल भी लंबे समय तक चलेगा। भूनने के बाद आपको इसे दरना है इस तरीके से। ये देखिए, पत्थर की जो चक्की होती है, इसमें दरने से दोस्तों इसका प्रोटीन बना रहता है और आपके सेहत के लिए भी बहुत ही फ़ायदा होता है। जो चक्कियों में दोस्तों, जो मतलब मशीन में दरी जाती है, उसका प्रोटीन चला जाता है, पर जो हमारे घर की चक्की होती है पत्थर की, उसमें दरने से दाल की प्रोटीन वैसे बनी रहती है। तो थोड़ा थोड़ा मुट्ठी कर करके डालेंगे, उसके बाद इस एक ही दिशा में इसे हम चलाएंगे। तो यहाँ देखिए दाल दोस्तों दर के तैयार हो गई है, आप देख सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे। तो चलिए इसे हम सूप में डाल के अच्छे से पछोड़ के फिर साफ़ करते हैं। जो भी इसमें छिलके बचे हैं वो सब निकल जाएंगे पछोड़ने से और दाल फ्रेश हमारी निकल के तैयार हो जाएगी। तो इसी तरीके से इसे हम सारे दाल को फटक लेंगे। दोस्तों, अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है उसे बजाना आप नहीं भूलिएगा। तो इसे देखिए इस तरीके से सारी दाल को हम पछोड़ लेंगे और एक बर्तन में इकट्ठा कर लेंगे। तो यहाँ देखिए दोस्तों, सारे दाल को इसी तरीके से मैंने पछोड़ लिया है और ये दाल हो गई है पूरी तरीके से तैयार। तो ये रहा पूरा प्रोसेस, मैंने आपको दाल तैयार करके दिखा दिया हरी मूंग की। अब इसे हम बनाने का प्रोसेस आपको बताएंगे आगे वीडियो में। ये देखिए कितनी मस्त दाल हुई है, जैसे कि आपको मार्केट में इस तरीके से मिल जाती है, तो वैसे मैंने घर पे बना के तैयार कर दिया है। कम से कम दोस्तों ये तीन साढ़े तीन किलो दाल होगी। तो चलिए इसे हम पहले बनाना शुरू करते हैं कि इसे बनाया कैसे जाता है, गांव में मम्मी लोग हमारी कैसे बनाती थी, पूरा प्रोसेस आज मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले हल्दी लेंगे, सिलबट्टे पे से पीस लेंगे हल्दी और मिर्चा। ये मैंने झूर मिर्चा लिया है। अगर आपको तीखा कम पसंद है दोस्तों तो आप मिर्च को कम ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो इसे महीन से हम पीस लेंगे। वैसे दोस्तों दाल बनाने का तरीका मैंने बहुत अलग अलग आपके साथ पहले भी शेयर किया है। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके दोस्तों वीडियो देख सकते हैं।
तो यहाँ मैंने हल्दी मिर्चों को पीस लिया है, चलते हैं चूल्हे की तरफ़। चूल्हे पर मैंने भगोना चढ़ा दिया, इसमें डाल देंगे पानी। पानी को गर्म होने देंगे दोस्तों। यहाँ पे देखिए मैंने लिया है दाल। जितना कि हमें दाल बनाना है उतना ही हमें दाल चाहिए। यहाँ पे मैं दो या तीन कटोरी, छोटी कटोरी से लिया है। तो दाल को हम धुल के तैयार कर लेंगे। अगर आपको दाल थोड़ी पतली बनानी है तो दाल को कम कर दीजिए दोस्तों। यहाँ पे मैं थोड़ा थिक दाल बनाऊँगी, इसलिए तीन कटोरी लिया है। ऐसे अच्छे से धुलने से क्या होता है, जो छिलके होते हैं वो निकल जाते हैं। तो दाल हमारी धुल के तैयार हो गई है, चलते हैं चूल्हे की तरफ़। तो यहाँ पे पानी भी गर्म हो गया, इसमें डालेंगे सरसों का तेल। तेल डालने से दोस्तों दाल में उफान नहीं आती है, जब दाल पकती है तो। इसमें डालेंगे हल्दी मिर्चा, इसे अच्छे से हम मिला देंगे। मिलाने के बाद दोस्तों इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। तो इसमें हम डालेंगे एक चम्मच नमक। उसके बाद दोस्तों अब इसमें हम दाल को डाल देंगे जो धुल के रखे हैं। उसके बाद दोस्तों अब इसमें हम डालेंगे खटाई। तो यहाँ पे मैं पाँच छः खटाई ली, उसे डाल देते हैं। अगर आपको खटाई बनाने का तरीका जानना है दोस्तों तो आप ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके खटाई बनाने का तरीका जान सकते हैं। मैंने पहले भी आपके साथ उसकी वीडियो शेयर किया है। उसके बाद दोस्तों दाल को ढक देंगे छः सात मिनट के लिए मीडियम आंच पे। उसके बाद दाल को हम खोल के चेक करेंगे कि दाल पक गई है कि नहीं। तो छः सात मिनट के बाद मैंने दाल को खोला है, तो आप देख सकते हैं ये दाल कितनी अच्छे से पक गई है और थिक भी हो गई है। दोस्तों दाल पकाते समय अगर आपको लगता है बीच में चेक करना है तो आप चेक भी कर सकते हैं, पर बार बार इसे चलाना नहीं होता है। तो ये देखिए दोस्तों बहुत ही अच्छे से पका हुआ है। अब इसे हम चूल्हे पर से उतार के नीचे रख लेंगे और इसमें हम तड़के लगाएँगे। तो चलिए हम फिर से चलते हैं चूल्हे की तरफ़। इसमें मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया, इसमें डालेंगे सरसों का तेल। तेल जब गर्म हो जाएगा तब इसमें यहाँ पे देखिए तड़के मैंने लिया है दो प्याज और हरी मिर्च है और यहाँ पे थोड़ा जीरा आधा चम्मच है, अदरक है। दोस्तों अदरक मेरे पति जी को नहीं पसंद है, इसलिए मैंने थोड़ा सा ले लिया है क्योंकि इसमें फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और यहाँ लहसुन और सूखी मिर्च मैंने लिया है, इन सबको हम डाल देंगे इसमें और तड़कों को अच्छे से लाल होने तक फ्राई कर लेंगे। दोस्तों आप चाहें तो इस जगह टमाटर भी इसमें ऐड कर सकते हैं, पर यहाँ पे मैं टमाटर नहीं डाली हूँ क्योंकि खटाई मैंने पहले ही डाल दिया है और टमाटर दोस्तों डेढ़ सौ रुपये किलो हो गया है, तो बहुत ज़्यादा महंगा हो गया है हमारे हिसाब से। तो यहाँ पे मैं इसलिए टमाटर का इस्तेमाल नहीं की हूँ, आप डाल सकते हैं टमाटर भी, टमाटर भी अच्छा लगेगा। तो तड़के हो गए हैं, अब इसमें दाल में यहाँ पे मैंने डाल दिया है, इसे अच्छे से हम मिला देंगे। तो ये रहा दोस्तों गांव के तरीके से moong daal बनके पूरी तरह से तैयार है। हरे मूंग की दाल बहुत ही अच्छी बनती है, आप देख सकते हैं कितनी मस्त दिख रही है, बहुत ही अच्छी बनी है, इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे चावल के साथ आपको खा के बताऊंगी कि कैसे लग रही है खाने में। सच में मम्मी के जैसे मैंने बना पाया है कि नहीं, जैसे मम्मी लोग बनाती हैं, पूरा कोशिश किया है कि उसी तरीके से बनाने का। और यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया है क्या कहते हैं अरबी के पत्ते के पकौड़े, इसकी भी रेसिपी आपके साथ शेयर किया है, वो भी आप देख सकते हैं आई बटन पर क्लिक करके। तो ये देखिए कितना मस्त दिख रहा है।
बहुत ही अच्छा बना हुआ है दोस्तों, बहुत ही अच्छा लग रहा है। और अरबी के पत्ते के साथ खाएँगे तो और भी बहुत मज़ा आता है। दाल वाल अगर पकौड़ी मिल जाती है तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए दोस्तों, आप भी जाइए इस दाल को बनाइए, खाइए और मुझे याद कीजिए। फिर मिलेंगे आपको एक नई रेसिपी के साथ।